Hello dear students, so this is your SS Mam और बुलेट रिवीजन NCERT में हम आ गए हैं एक नया टॉपिक लेकर जिसको हम बुलेट की स्पीड से रिवाइज करेंगे और आपके क्लास ट्वेल्थ के CBSE के सारे कॉन्सेप्ट्स को फटाफट से अप टू डेट कर देंगे। तो आज की क्लास में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है पॉपुलेशन इंटरैक्शन। अब पॉपुलेशन इंटरैक्शन क्या है स्टूडेंट्स, देखिए आप एक इमेजिन करिए ऐसी कोई जगह अर्थ पे जहां पर सिर्फ एक पॉपुलेशन रहती है। ऐसी कोई जगह आपके दिमाग में आएगी ही नहीं, क्योंकि अर्थ पे आपको पूरे अर्थ पे कहीं पे भी कोई एक ऐसी जगह मिल ही नहीं सकती जहां एक सिंगल पॉपुलेशन रहती हो, क्योंकि वो रहती ही नहीं है। हमारे पूरे अर्थ पे हर जगह आपको जहां पर भी ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे, जहां पर भी लाइफ मिलेगी, वहां पर मल्टीपल पॉपुलेशंस होंगी। वो पॉपुलेशन सब एक दूसरे से इंटरैक्ट करती हैं। कुछ नहीं तो वो, वो एक दूसरे पे खाने के लिए डिपेंडेंट है, वो एक दूसरे पे शेल्टर के लिए डिपेंडेंट है, वो एक दूसरे पे न्यूट्रिएंट्स के लिए डिपेंडेंट है, बट वो सब एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं। और ये सारी पॉपुलेशंस एक दूसरे से इंटरैक्ट कर रही हैं और ये इंटरैक्शंस क्या हैं, कैसे हैं, कितने टाइप के हैं, कैसे कैसे होते हैं, बस इन्हीं सब चीजों को हम आज पढ़ने वाले हैं in this topic population interaction. अब इमेजिन करो हमारा किसी से इंटरैक्शन है, राइट, कि एक पॉपुलेशन है वो किसी और पॉपुलेशन से इंटरैक्ट कर रही है और दोनों को फायदा हो रहा है, बेनिफिट्स हो रहे हैं। पर हो सकता है ना कोई एक पॉपुलेशन इंटरैक्शन ऐसा हो जिसमें नुकसान हो रहा हो, जो कि नुकसानदायक हो, जो कि डेट्रीमेंटल हो। कोई ऐसा भी इंटरैक्शन होगा जो न्यूट्रल होगा, जिसको ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा होगा। तो यानी कि पॉपुलेशन इंटरैक्शंस मल्टीपल टाइप के हो सकते हैं, जिसको हमारे NCERT ने एक टैबुलर फॉर्म में एक्सप्लेन किया है कि दो स्पीशीज के बीच में अलग-अलग टाइप के इंटरैक्शंस हो सकते हैं और वो किस-किस टाइप के इंटरैक्शंस हैं उन्हीं के बेसिस पे हमने उन्हें नाम दे दिए। हम इन सारे इंटरैक्शंस को पढ़ने वाले हैं, पर आज जिस पे हम इस वीडियो में फोकस करने वाले हैं वो है predation. In this upcoming 10 minutes आपको प्रेडेशन एकदम क्लियर हो जाएगा। और पता है इस टॉपिक की सबसे बेस्ट बात क्या है? पॉपुलेशन इंटरैक्शन मेरा फेवरेट टॉपिक हुआ करता है पर्सनली, क्योंकि इसके अंदर आपको इतनी कहानियां सुनने को मिलेंगी, आपको इतने एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे जो आपको ऑल ओवर द अर्थ मिलेंगे इन बिटवीन वेरियस ऑर्गेनिजम्स, और वो इतने एस्टॉनिशिंग एग्जाम्पल्स हैं, इतने बढ़िया एक्साइटिंग एग्जाम्पल्स हैं कि मुझे तो गूजबम्स आ जाते हैं कि हमारे नेचर में क्या क्या हो रहा है, क्या क्या होता है, ऑर्गेनिजम्स कैसे कैसे रहते हैं।
स्टार्ट करें, चलिए। तो आज हम जिस इंटरेक्शन के बारे में पढ़ने वाले हैं वो है प्रेडेशन। प्रेडेशन से हमारे दिमाग में क्या आता है? टाइगर है, डियर के पीछे भाग रहा है, डियर को मारा, डियर का शिकार कर दिया, है ना, उसने उसको खा लिया, ये हो गया प्रेडेशन। शेर आया, जेब्रा को मार के खा गया, प्रेडेशन। फॉक्स आया, एक रैबिट को मार के खा गया, प्रेडेशन। पर एक बर्ड आकर एक पेड़ को खा रही है, पेड़ की पत्तियां खा रही हैं, उसके फ्रूट्स को खा रही हैं, स्टूडेंट्स वो भी प्रेडेशन में आएगा। एक इंसेक्ट आया, वो किसी फ्रूट के अंदर उसको काट काट के उसमें से रस निकाल के खा रहा है, प्रेडेशन आया। तो प्रेडेशन में एग्जैक्टली क्या हुआ? अब देखो, टाइगर ने डियर को खाया, टाइगर को तो फायदा हुआ पर डियर तो बेचारा मर गया, उसको तो नुकसान हुआ। तो यानी कि प्रेडेशन एक ऐसा इंटरैक्शन है जिसमें एक स्पीशीज, जस्ट अ सेकेंड, जिसमें से एक स्पीशी को तो फायदा हो रहा है, स्पीशी नंबर वन सपोज, और जो दूसरी स्पीशी है उस स्पीशी को नुकसान हो रहा है। क्या हुआ प्रेडेशन में? एक स्पीशी को तो फायदा हुआ और दूसरी स्पीशी को नुकसान हुआ, और वो हो गया हमारा प्रेडेशन। अब प्रेडेशन सुनने में तो बहुत गंदा लग रहा है कि एक का फायदा हो गया पर एक को नुकसान हो गया, बट स्टूडेंट्स प्रेडेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे नेचर के अंदर, क्योंकि प्रेडेशन एक ऐसा तरीका है जिससे एनर्जी ट्रांसफर होता है, एनर्जी ट्रांसफर। इसीलिए हमने प्रेडेशन को कॉन्डक्ट बोला है, कॉन्डक्ट फॉर एनर्जी ट्रांसफर। हमने प्रेडेशन को क्या बोला है? Conduit for energy transfer. Conduit का मतलब पता है क्या होता है? कॉन्डक्ट का मतलब होता है पाइप जैसा कुछ। यहां से हमारे नेचर ने सन की प्रेजेंस में सनलाइट ली, एनर्जी ट्रैप करी, अब उसने जाकर वो एनर्जी किसी और को दी। सपोज प्लांट ने वो एनर्जी ट्रैप करी, उस प्लांट को खा लिया किसने? डियर ने। तो प्लांट से एनर्जी डियर पे चली गई। फिर डियर को खा लिया टाइगर ने, तो एनर्जी टाइगर के पास चली गई। तो यहां पर एक पाइपलाइन जैसा बन गया ना, इसीलिए प्रेडेशन को हम कॉन्डक्ट फॉर एनर्जी ट्रांसफर कहते हैं। और प्रेडेशन बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है हमारे नेचर के अंदर, क्योंकि ये नहीं होगा तो एनर्जी ट्रांसफर कैसे होगा।
अब हमें एक बहुत मजे की बात देखनी है, वो ये है कि जो प्रेडेटर्स हैं, जो शिकार करते हैं, वो प्रेडेटर्स बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट हैं और उनके बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल्स हैं हमारे नेचर के अंदर। जैसे कि प्रेडेटर्स की अगर मैं बात करूं तो हमने क्या देखा सबसे पहले कि वो कॉन्डिट्स हैं एनर्जी ट्रांसफर के लिए, कॉन्डिट्स फॉर एनर्जी ट्रांसफर। उसके अलावा ये और भी बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हैं, जैसे कि they control the prey population. क्या करते हैं ये? They control prey population. अब इमेजिन करो अगर जंगल के अंदर शेर नहीं होगा तो टाइगर्स कितने ज्यादा हो जाएँगे, हो जाएँगे ना? शेर है इसीलिए वो टाइगर्स को कंट्रोल में किए हुए है। एक एक्सपेरिमेंट हुआ था स्टूडेंट नाइनटीन ट्वेंटीज में ऑस्ट्रेलिया में। वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के अंदर उन्होंने एक कैक्टस, प्रिकली पियर कैक्टस को इंट्रोड्यूस करा दिया। अब हुआ क्या कि वो कैक्टस वहाँ पे नहीं थी, उसका वहाँ पे कोई नेचुरल प्रेडेटर तो था नहीं, तो वो गजब तरीके से एकड़ों में फैलने लगी और ऑस्ट्रेलिया का जो नेटिव वेजिटेशन था वो डिस्ट्रॉय होने लगा। फिर इस कैक्टस की ग्रोथ को रोका गया, कैसे इंट्रोड्यूस करा गया वहाँ पर उसको जो नेचुरली ईटिंग मॉथ था जो उसको खाया करता था उसको उस एटमॉस्फेयर में इंट्रोड्यूस कराया गया, उसने उसे खाया और उसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में किया। तो एक चीज हमें क्या समझ में आई कि ये प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल करके रखते हैं। दूसरी चीज सुनो, अगर ये प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल करके रख रहे हैं तो उनके बीच के इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन को भी रोक रहे होंगे। तो ये क्या करते हैं, ये प्रेस की भी हेल्प करते हैं उनके इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन को रोकने में। ये क्या करते हैं, they check upon inter specific competitions, inter specific competition. इसका भी एक एग्जाम्पल है, वो एग्जाम्पल सुनो क्या है। वो एग्जाम्पल आता है, एक स्टारफिश है पिसास्टर। क्या हुआ, अम, आ, अमेरिकन पैसिफिक कोस्ट में एक जगह पे एक एक्सपेरिमेंट में उन्होंने स्टारफिश पिसास्टर नाम की उसको हटा दिया। अभी जो पिसास्टर स्टारफिश थी ना, ये वहाँ की बहुत इंपॉर्टेंट प्रेडेटर थी, वहाँ की वो सारी प्रे पॉपुलेशन को खा के खा लेती थी, उनके बीच में कंपटीशन नहीं होता था।
अब एक एक्सपेरिमेंट में इन्होंने उस पिसास्टर को हटा दिया है, तो वहाँ पर उन्होंने क्या देखा कि विद इन 1 ईयर 10 इनवर्टिब्रेट्स की पॉपुलेशन एक्सटिंक्ट हो गई उतने एरिया में। क्यों? क्योंकि उनके बीच का इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ गया था। तो हमें एक चीज और पता चली कि प्रेडेटर्स बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हैं, प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं, उनके बीच का इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन भी रोक के रखते हैं। अब प्रेडेटर्स की तो हमने बहुत अच्छी अच्छी बात कर ली, अब हमें कुछ बात प्रे की भी कर लेनी चाहिए भैया, जिसका शिकार हो रहा है उसके बारे में भी तो कुछ बात करें हम। तो जो स्टूडेंट्स प्रे है ना, ये प्रे भी बहुत चालाक चीज होती है। ये भी क्या करता है, ये भी अलग-अलग डिफेंस मैकेनिज्म एक्वायर करके रखता है ताकि वो अपने प्रेडेटर से बच सके। जैसे नंबर 1, ये कैमोफ्लाज हो जाते हैं, ये अपने आप को, ये अपने आप को रोक लेते हैं, छुपा लेते हैं अपने एटमॉस्फेयर में, जिस कारण इनका प्रे इनको देख नहीं पाता और ये उससे बच जाते हैं, जिस कारण इनका प्रेडेटर इनको देख नहीं पाता और ये उससे बच जाते हैं। कैमोफ्लाज का बेस्ट एग्जाम्पल गिरगिट भाई, कैमेलियन, हमने सुना है, हमने देखा भी होगा आप सब लोगों ने कि वो कैसे अपने आप को आस पड़ोस से छुपा लेता है। नेक्स्ट चीज, अब देखो क्या होता है, जो एनिमल्स होते हैं ना, एनिमल्स के लिए तो बचना बहुत सिंपल होता है, प्लांट्स के लिए बहुत डिफिकल्ट होता है। तो प्लांट्स क्या करते हैं, प्लांट्स उगाते हैं थॉर्न्स, कांटे उगा लेते हैं भाई, ताकि वो उन सबसे बच सकें, अपने प्रेडेटर से बच सके, प्रेडेटर उनको खा ना पाए। इसका थॉर्न्स का बेस्ट एग्जाम्पल है अकेशिया या कैक्टस। नेक्स्ट, और क्या करते हैं ये, अब मैं तुम्हें बताती हूँ, ये सिक्रीट करते हैं बहुत सारे केमिकल्स, और वो केमिकल्स या तो इनको डिस्टेस्टफुल बना देते हैं या फिर वो पॉइजनस बना देते हैं ताकि कोई ऑर्गेनिज्म उन्हें खा ना पाए। इसमें बेस्ट एग्जाम्पल है केलोट्रोपिस। केलोट्रोपिस स्टूडेंट्स पता है आपको क्या है? केलोट्रोपिस इज आंकड़ा। आंकड़े का पेड़ अगर आपने देखा हो तो व्हाइट कलर का छोटा सा पेड़ होता है, छोटे छोटे से फूल होते हैं उसके अंदर। उसको कभी कोई कैटल नहीं खाता, कभी कोई गोट नहीं खाता। क्यों? क्योंकि केलोट्रोपिस के अंदर प्रेजेंट होते हैं ग्लाइकोसाइड्स, जो कि हाईली पॉइजनस सब्सटेंस होते हैं, तो इसीलिए कोई कैटल इनको नहीं खाता। एक और बढ़िया सा एग्जाम्पल देती हूं, वो एग्जाम्पल है मोनार्क बटरफ्लाई का।
मोनार्क बटरफ्लाई जो होती है ना स्टूडेंट्स, ये बहुत ही डिसटेस्टफुल होती है, हाईली डिसटेस्टफुल चीज है ये। इसके बॉडी के अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स बनते हैं जो इसको बहुत गंदा कर देते हैं टेस्ट में, जिस कारण इनके जो प्रेडेटर्स हैं, जो बर्ड्स वगैरह इनको खाती हैं, वो इनको खा ही नहीं पाती, उनको बहुत गंदा लगता है टेस्ट में। अब गंदी चीज तो कोई भी नहीं खाएगा, टिंडे तो नहीं खाऊँगी मैं, बस वही वाली बात हो गई। अब मजे की बात, ये आता कहाँ से है? ये आता है इनकी बॉडी के अंदर जब ये एक वीड के ऊपर फीड कर रहे होते हैं अपनी कैटरपिलर स्टेज में। जब ये अपनी कैटरपिलर स्टेज में होते हैं तब ये एक पॉइजनस वीड को ईट करते हैं, उनको खाते हैं, उन पे फीड करते हैं, जिस कारण ये केमिकल इनकी बॉडी के अंदर एक्वायर हो जाता है और अडल्ट स्टेज में ये इन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है अपने प्रेडेटर से। तो देखा स्टूडेंट्स आपने कि कितने बढ़िया बढ़िया एस्टॉनिशिंग एग्जाम्पल्स हमको हमारे नेचर में देखने को मिलते हैं कि लोग कैसे किसी को मार रहे हैं, कैसे उनसे बच रहे हैं। अब स्टूडेंट्स हम फटाफट से NCERT स्टेटमेंट्स को रीड आउट कर लेते हैं ताकि प्रेडेशन में आपको कहीं पे कुछ कंफ्यूजन हो ही ना। तो प्रेडेशन में क्या है, एक स्पीशी को फायदा, एक स्पीशी न्यूट्रल है। ये नेचर का तरीका है एनर्जी को ट्रांसफर करने का टू हायर ट्रॉफिक लेवल। जो एनिमल्स हैं जो कि प्लांट्स को खा रहे हैं, जिनको हम हर्बीवोर्स कहते हैं, वो भी तो प्रेडेटर्स ही हैं। उसमें भी तो एक को फायदा हो रहा है, एक को नुकसान हो रहा है। प्रेडेटर्स के इंपॉर्टेंट रोल, सबसे पहले कॉन्डिट्स का काम करते हैं एनर्जी ट्रांसफर का। ये प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल में करते हैं। प्रिकली पियर कैक्टस का स्टूडेंट्स मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था ऑस्ट्रेलिया वाला, ये रहा वो प्रिकली पियर कैक्टस। नेक्स्ट, ये स्पीशी डाइवर्सिटी को मेंटेन करते हैं कंपटीशन को रिड्यूस करके, जिसका स्टारफिश वाला पिसास्टर मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, ये रही वो पिसास्टर स्टारफिश। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज की जो प्रेडेटर्स होते हैं ना, वो बहुत अक्लमंद होते हैं, बहुत प्रूडेंट होते हैं, बहुत अक्ल होती है उनमें। वो कभी भी अपनी प्रे को ओवर एक्सप्लॉइट नहीं करेंगे। अगर टाइगर जंगल के सारे डियर्स को खा जाएगा तो उसके पास में तो कुछ बचेगा ही नहीं, तो इसीलिए वो कभी भी अपनी प्रे पॉपुलेशन को ओवर एक्सप्लॉइट नहीं करते, इसीलिए वो बहुत अक्लमंद है, प्रूडेंट है। अब प्रे के हम देख लेते हैं उन्होंने क्या क्या डिफेंस मैकेनिज्म एक्वायर करे। सबसे पहले तो हमने कैमोफ्लेज वाली चीज देखी, फिर हमने देखा कि पॉइजनस होते हैं, हमने मोनार्क बटरफ्लाई का एग्जाम्पल देखा जो कि बहुत डिस्टेस्टफुल होती है, ये रही वो मोनार्क बटरफ्लाई। केलोट्रोपिस का एग्जाम्पल बताया था स्टूडेंट्स मैंने आपको, जो कि एक हाईली पॉइजनस ग्लाइकोसाइड्स अपनी बॉडी के अंदर एक्वायर कर लेता है, इसीलिए कोई कैटल और गोट उसको खाता नहीं है।
उसके अलावा ये, अ, थॉर्न्स वगैरह को ग्रो करा लेते हैं अपनी बॉडी के अंदर। और प्लांट्स को सबसे ज्यादा खतरा किससे होता है? प्लांट्स को सबसे ज्यादा खतरा होता है फाइटोफेगस इंसेक्ट से। ऐसे इंसेक्ट जो उनकी बॉडी के अंदर सैप को निकाल लेते हैं, उसको सक आउट कर लेते हैं, इनको सबसे ज्यादा खतरा उनसे होता है। और प्लांट्स के साथ तो प्रॉब्लम ये है कि भैया वो भाग नहीं सकते। एनिमल्स में तो इधर से प्रेडेटर आया, इधर से प्रे भाग गया, पर प्लांट्स को तो वहीं रहना है, तो उन्हें ज्यादा डिफेंस मैकेनिज्म चाहिए। इसीलिए प्लांट्स बहुत सारे अलग-अलग सब्सटेंसेस को प्रोड्यूस करता है, सिक्रीट करता है, जिसको हम ह्यूमंस अब यूज करते हैं हमारे कमर्शियल पर्पसेस के लिए, जैसे कि nicotine, caffeine, quinine, strychnine, opium. Nicotine जो कि टोबैको बनाने के काम में आता है, वो एक्चुअली में प्लांट का एक डिफेंस मैकेनिज्म है। कैफीन जिससे कॉफी बनती है, कोको बनता है, चॉकलेट्स बनती हैं, वो एक डिफेंस मैकेनिज्म है प्लांट का। तो स्टूडेंट्स हमने देखा प्रेडेशन के बारे में देखा, उसके एग्जाम्पल्स देखे, प्रेडेटर्स के हमने कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स देखे, प्रे के हमने डिफेंस मैकेनिज्म देखे। अब हम मिलेंगे कल अगेन सेम टाइम पे 7:30 पीएम और हम पढ़ रहे होंगे किसी और पॉपुलेशन इंटरेक्शन के बारे में। Till then students, thank you, have a happy learning.